अस्सलाम वालेकुम साथियों। आज हमारे मेहमान बने हुए हैं छोटे अयान। छोटे अयान का मामला ये है कि वो प्राइमरी स्कूल के अंदर पाँचवीं कक्षा के स्टूडेंट हैं। उनका परिवार इतना सक्षम नहीं है कि वो प्राइवेट स्कूल के अंदर अपने बच्चों को पढ़ा सकें। इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ कि मुस्लिम समाज के बच्चों के अंदर टैलेंट की कोई कमी नहीं है, लेकिन उन्हें एक प्लेटफॉर्म की ज़रूरत है। क्योंकि जब बच्चों को एक प्लेटफॉर्म दिया जाएगा तो उनके अंदर जो हुनर है वो अपने आप बाहर निकल आएगा। तो मैं आप सबके सामने मोहम्मद अयान से गुजारिश करता हूँ कि वो स्वतंत्रता दिवस के लिए जो उन्होंने स्पीच इंग्लिश में तैयार की है उसका उद्बोधन करें। जी मोहम्मद अयान।
Good morning, respected Sarpanch, principal, teachers, friends, and ladies and gentlemen. Today I am going to say something on Independence Day. It is our 73rd Independence Day. Today we must take part in the events with devotion. It is very important to honor the flag and sign national anthem. We must remember our brave freedom fighter on this day. We should be dressed like Bapu, Chacha Nehru, Sardar Patel and Bhagat Singh into order remember them. It is also a national holiday today. It was very pleasing to address you all. Thank you very much. Happy Independence Day. Jai Hind, Jai Bharat.
बहुत अच्छा। अब अयान, आपका सपना क्या है? आप क्या बनना चाहते हैं?
मेरा सपना है कि मैं एक टीचर बनूं।
अच्छा, क्यों टीचर ही क्यों?
क्योंकि मुझे पढ़ने में इत, इतना मज़ा आता है कि मुझे किसी चीज़ में इतना मज़ा नहीं आता।
ओह, बहुत अच्छी बात है। आपको पता है कि गुरु चाणक्य जी ने कहते हैं वो एक टीचर थे, एक शिक्षक थे, वो आप जानते हैं? नहीं जानते होंगे। ठीक है, तो मैं उनके बारे में आपको एक थोड़ी सी बात बताता हूँ कि गुरु चाणक्य एक टीचर थे, यानी शिक्षक थे, गुरु थे। तो उन्होंने नंद वंश का नाश करके मौर्य वंश की स्थापना की थी और चंद्रगुप्त मौर्य को यानी कि युवा राजा नियुक्त किया था। शासन चंद्रगुप्त मौर्य को अपने शिष्य को सौंपा था। तो वजह ये बनती है कि टीचर का यानी शिक्षक का, आप अगर शिक्षक बनना चाहते हैं, गुरु बनना चाहते हैं, तो आपको बलिदान देना पड़ेगा। कैसे बलिदान देना पड़ेंगे कि दुनिया के अंदर मैं ये मानता हूं कि सबसे बेहतर में बेहतर अगर कोई हुनर है तो वो टीचर का रोल होता है। क्योंकि देखिए, एक टीचर कि जब टीचर के सामने, शिक्षक के सामने बैठ करके कभी हम पढ़ाई हमने भी उनके सामने की है, हम भी प्राइमरी स्कूल के अंदर पढ़े हुए हैं, तो टीचर के सामने जब बैठ करके कोई पढ़ता है तो वो चाहे कलेक्टर हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, इंस्पेक्टर हो या कोई भी हो, लेकिन सबसे पहले वो एक टीचर के लिए सम्मानित, यानी टीचर इतना सम्मानित बंदा होता है कि उन तमाम को उनका सम्मान करना पड़ता है। और टीचर एक ऐसी शख्सियत होती है कि जिन्होंने ज़िंदगी के अंदर बहुत से बलिदान दे करके वो आगे आते हैं और आप जैसे हुनरमंद बच्चों को जो टीचर तलाश करते हैं और जो आपके पीछे मेहनत कर रहे हैं, वो भी यानी कि अभिनंदन के पात्र है। हम ऐसी सोच रखते हैं कि उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप जैसे बच्चों को वो टैलेंट दे रहे हैं। तो अयान, अब आगे आप क्या करना चाहते हैं?
मैं आगे जाके पढ़ना चाहता हूँ।
बहुत बेहतर। तो मेरे तो ऐसी ख्वाहिश है कि आपने शायद नाम सुना होगा, वली रहमानी का नाम सुना है कभी आपने? नहीं सुना होगा। तो मेरी ऐसी ख्वाहिश है कि मैं सेकंड छोटे वली रहमानी की तरह आपको प्रेजेंटेशन करना चाहूँगा, ठीक है? जैसे आप कोई भी दिक्कत हो, कोई भी परेशानी हो, आपको एजुकेशन हासिल करने के लिए घर के अंदर कोई समस्या आती है तो आप हमसे राब्ता करें, ठीक है? आप कहीं भी रास्ते में मिल करके या आपने हमारा घर अभी देखा हुआ है तो आप हमारे घर पर आइए, कहिए कि हमारी ये सुविधा की ज़रूरत है, हमें ये काम करना है, तो बाय the way हम आपके लिए तैयार हैं, ठीक है? ऑल द बेस्ट, शुक्रिया।